जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 का एग्जाम स्टार्ट हो गई है और आपका जो है 6 फरवरी से Political Science का एग्जाम स्टार्ट है। तो ऐसे में आपके पास ऐसा प्रश्न पढ़ने को मिले जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू यही प्रश्न पूछे, तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी वीडियो में से आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और लास्ट में जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। और इस वीडियो के देखने के बाद आपको हम PDF भी दे देंगे फ्री में, जिससे आप क्या कर सकते हैं, तैयारी अच्छा खासा और कर सकते हैं। तो PDF लेने के लिए आपको लास्ट तक देखना होगा और लास्ट में हम बता देंगे कि PDF आप कैसे ले सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरे प्यारे बच्चों, आपको कमेंट बॉक्स दिख रहा होगा, क्या है, कमेंट बॉक्स दिख रहा होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए चलेगा, इससे क्या होगा, आपका प्रैक्टिस और अच्छा खासा हो जाएगा। तो चलिए एक नंबर में देखते हैं। और एक नंबर में क्या करा कि पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है। ये जो पॉलिटिक्स नामक पुस्तक है उसके लेखक कौन है, तो अरस्तु जी है। कौन है, अरस्तु है, ऑप्शन बी होगा। अब दो नंबर प्रश्न में देखिए, बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित नहीं है। ये जो है पूंजीवादी समाज, कौन है, पूंजीवादी समाज, जो कि ऑप्शन ए होगा। अब देखिए तीन नंबर प्रश्न में क्या करा है कि नागरिक गणतंत्रवाद का सूत्र किसने प्रतिपादित किया था। ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। क्या करा है कि नागरिक गणतंत्रवाद का सूत्र किसने प्रदान किए थे मेरे बच्चों, तो वो जो किए हैं अरस्तु जी किए हैं। कौन किए हैं, अरस्तु जी किए हैं। अब चार नंबर में देखिए क्या कह रहा है कि किसने कहा कि शांति कायरों का सपना है। बहुत ही जबरदस्त शब्द बोला है कि कोई व्यक्ति है जिन्होंने क्या कहा है, जो शांति होता है वो कायरों का सपना है। नहीं कहते कि शांति बनाए कर रखो तो ये कायरों का सपना है, नहीं, ये गलत बात है, ये तो अच्छी बात है, लेकिन किसी ने किसी कहा है तो वो उसका नाम क्या था, माओ। क्या नाम था, माओ नाम था, ठीक है। पांच नंबर प्रश्न देखिए क्या करा कि तनाव सेंथिल्ली का दौर कब शुरू हुआ था। तनाव सेंथिल्ली का जो दौर वो आपको पता होगा 1970 के बाद हुआ था। 1970 का ऑप्शन मतलब बी आपका राइट ऑप्शन होगा। और तनाव सिंथिल्ली के बारे में आप क्या जानते हैं, तनाव सिंथिल्ली किसे कहते हैं, ये सब हम आपको सब्जेक्टिव में पढ़ाए हुए हैं। अगर आपका सब्जेक्टिव तैयारी नहीं है तो सब्जेक्टिव का भी PDF आपको फ्री में मिल जाएगा। वो कैसे मिलेगा हम वो आपको लास्ट में बता देंगे। अब देखिए आपके सामने छह नंबर प्रश्न में क्या करा है कि द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत कौन दो महाशक्तिशाली उभर कर सामने आए। क्या करा है कि द्वितीय विश्व युद्ध जो कि 1945 तक चला था, लास्ट था उसका दो सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस। उसके बाद क्या हुआ, दो महाशक्तिशाली उभर के आए, मतलब कि कह सकते हैं ये दोनों के दोनों महाशक्तिशाली बहुत ही ताकतवर थे। तो उन दोनों का नाम क्या था, एक का नाम था संयुक्त राज्य अमेरिका और एक का नाम था सोवियत संघ। तो ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। अब देखिए सात नंबर में क्या करा है, सात नंबर प्रश्न देखिएगा कि सोवियत संघ के विभाजन के बाद रूस का प्रथम निर्वाचित राष्ट्रपति कौन था। ये जो देख रहे हैं सोवियत संघ का जो विघटन कब होता है, उन्नीस सौ इक्यानवे में होता। उसके बाद जो उसका राष्ट्रपति कौन था ये आपको बताना है। ये जो थे कौन थे मेरे प्यारे बच्चों, फटाफट बताइएगा, बहुत अच्छे। ये जो थे यल्तसिन थे। कौन थे, यल्तसिन थे, ऑप्शन बी होगा, ठीक है।
सोवियत गुट से सबसे पहले कौन सा देश अलग हुआ था? सोवियत गुट जो देख रहे हैं उससे सबसे पहले देश कौन सा अलग हुआ था? युगोस्लाविया। कौन हुआ था? युगोस्लाविया। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है, ठीक है, ये भी याद रख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए ग्लासनोस्ट या पेरेस्ट्रोइका के मंत्र किसने दिया था? ये भी प्रश्न थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो दिए थे गोर्बाचेव दिए थे, ऑप्शन डी होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। ये प्रश्न तो और अच्छा है। दस नंबर देखिए क्या कह रहा है कि रोनाल्ड रीगन किस देश के राष्ट्रपति थे? यूएसए, रूस, फ्रांस, जर्मनी। तो आपको पता होगा कि रोनाल्ड रीगन जो है ये यूएसए के हैं, मतलब कि अमेरिका के थे। कहाँ के थे? अमेरिका के राष्ट्रपति थे। कौन? Ronald Reagan. अब ग्यारह नंबर प्रश्न में देखिए क्या करा है कि एक ध्रुवीयता की स्थिति किस राज्य के एकमात्र पर्वत की परिचायक है। हम आपको बताए हुए थे कि 1945 के बाद मतलब कि द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया, उसके बाद क्या हुआ, दो महाशक्तिशाली उभरे थे, जो कि एक था यूएसए और एक था यूएसएसआर। ये बताए हुए हैं पहले से, जिसमें से यूएसएसआर का विभाजन हो जाता है, मतलब कि उसका विनाश हो जाता है, समझ लीजिए। तो उसके बाद कौन बचता है? अमेरिका बचता है। तो ऑप्शन यही बोला जा रहा है, राइट ऑप्शन डी होगा, ठीक है। अब देखिए बारह नंबर में क्या करा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अमेरिका द्वारा आतंकवाद के विरुद्ध इसके वैश्विक युद्ध का हिस्सा था? अमेरिका के द्वारा आतंकवाद के विरुद्ध इसके वैश्विक युद्ध का हिस्सा था। तो बारह नंबर के दिया गया प्यारे क्या होगा? बहुत अच्छा, ये जो होगा ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम, जो कि ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। क्या होगा? सी होगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने तेरह नंबर में क्या करा है कि पूर्व के नए आर्थिक बाघों की बाघों की कोटि में किसे रखा जा सकता है? तो ये जो है मलेशिया को रखा जाता है, ऑप्शन सी होगा। देखिए थोड़ा सा आपको लग रहा हो कि हार्ड प्रश्न है, लेकिन हार्ड प्रश्न है, अगर हार्ड नहीं पढ़ेगा तो आपको बोर्ड एग्जाम में इजी पूछने वाला भी नहीं है, याद रखिएगा, ये आपको इजी पूछेगा भी नहीं। अब देखिए चौदह नंबर में क्या कह रहा है कि किस देश के साथ भारत ने मित्रता व व्यापार की संधि की जिसकी प्रस्तावना में पंचशील सूत्र रखे गए थे। आपको पता होगा कि पंचशील जो है, सॉरी पंचशील, पंचशील जो है वो किसके किस में हुआ था? भारत और चीन के बीच हुआ था, भारत और चीन के। तो ऑप्शन क्या होगा? सी, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, पता होगा, है ना याद? बहुत अच्छी बात है। वर्तमान में कौन आसियान का सदस्य नहीं है? कौन वर्तमान में आसियान का सदस्य नहीं मेरे बच्चों? देखिए आसियान में टोटल पहले पांच था, फिर पांच बढ़ गए तो दस हो गया था, लेकिन अभी यहाँ पर बताना है कि नहीं है तो Indonesia, Philippines, Singapore, Thailand, Malaysia ये है, लेकिन अल्जीरिया ये आप नहीं पढ़े होंगे, क्या है ये नहीं है। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर होगा, ठीक है। आसियान का आर्थिक समुदाय समुदाय का उद्देश्य है, ये जो आसियान का आर्थिक समुदाय का जो उद्देश्य होता है क्या था? ये सभी के सभी थे, ऑप्शन डी होगा। आसियान देशों का साझा बाजार और उत्पादन का तैयार करना चाहते हैं, ये सभी के सभी है, तो ऑप्शन डी होगा। अब सत्रह नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि आसियान का बीसवां शिखर सम्मेलन अप्रैल उन्नीस दो हजार बारह में कहाँ आयोजित हुआ था? क्या कह रहा है कि आसियान का बीसवां शिखर सम्मेलन अप्रैल 2012 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये आपको बताना है कहाँ पर हुआ था। बहुत अच्छा, नोम पेन्ह में हुआ था, जो कि ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। क्या होगा? ऑप्शन सी होगा।
अब चलिए अठारह नंबर में क्या करा कि पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच में हुआ था और भारत और चीन के बीच में हुआ था, याद होगा कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। बहुत अच्छे मेरे बच्चों। अब यहाँ पर देखिए उन्नीस नंबर में क्या करा कि दक्षिण एशिया के किस राज्य में माओवादियों ने उथल पुथल मचाई थी। माओवादियों ने क्या किया था, उथल पुथल मचाई थी, वो कौन सा, दक्षिण एशिया में ही बोला जा रहा है, जिसमें भारत भी आते हैं, पाकिस्तान भी आते हैं, बांग्लादेश भी आते हैं, नेपाल भी आते हैं, भूटान भी आते हैं, भूटान भी, हाँ भूटान भी आते हैं, ये सब देश आते हैं इसमें, ठीक है। तो ये इसमें जो माओवादी को उथल पुथल कर दिया था, ये किस, किसको किया था ये बताना आपको। उन्नीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा, बहुत अच्छे जबरदस्त आपका नेपाल बिल्कुल ही राइट आंसर होगा, ठीक है। बीस नंबर देखिए क्या करा कि दक्षिण एशिया के किस देश के प्रधानमंत्री को उसके उत्तराधिकारी ने अधपस्थ अपदस्थ कर फांसी की सजा दिला दी थी, ये किसके थे, तो ये आपको पता होगा पाकिस्तान के। किसके, पाकिस्तान के है ना, बिल्कुल पाकिस्तान का होगा नहीं, बिल्कुल जबरदस्त पाकिस्तान का होगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य है, निम्नलिखित में से कौन सार्क का सदस्य है। सबसे पहले समझेंगे कि सार्क की स्थापना कब हुई तो उन्नीस सौ पचासी में। इसमें टोटल कितने देश है, आठ देश हैं और इसका सदस्य देश है तो ये जो है आपका भारत है। कौन है, भारत इसका सदस्य देश है, बाकी ये सब नहीं है। अब देखिए बाईस नंबर में क्या करा है कि उन्नीस सौ अड़तालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ ने कौन सी घोषणा अपनाई, उन्नीस सौ अड़तालीस में कौन सी अपनाई थी मेरे बच्चों, ये अपनाए थे मानवाधिकारों अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा, जो कि ऑप्शन ए होगा, जो कि दस दिसंबर के मानव के अधिकार के लिए मनाया जाता है। आपको पता होगा कब मनाया जाता है, दस दिसंबर को, ठीक है, याद है ना, बिल्कुल। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कितनी धाराएं हैं, तो टोटल एक सौ ग्यारह है, जो कि ऑप्शन क्या होगा, ये होगा। विश्व एंड दिवस कब मनाया जाता है, विश्व एंड दिवस कब मनाया जाता है, तो ये जो मनाया जाता है मेरे बच्चों, ये एक दिसंबर को या दस दिसंबर को या चौबीस दिसंबर या इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट इसका कमेंट करके बताइए। चलिए बहुत अच्छी बात है, इसका जो राइट आंसर क्या होगा, ए होगा, याद रखिएगा। अब चलिए आपके सामने पच्चीस नंबर में क्या करा है कि गुट निरपेक्ष देशों का शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। देखिए गुट निरपेक्ष देशों का जो शिखर सम्मेलन हुआ था कहाँ पर, नई दिल्ली में, तो कब हुआ था ये आपको बताना है। तो फटाफट कमेंट करके बताइए कब होगा। बहुत अच्छा, ये हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में, ऑप्शन बी होगा। अब यहाँ पर छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो आठ मार्च को मनाया जाता है, राइट, पता होगा। अब देखिए यहाँ पर सत्ताईस नंबर प्रश्न भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस वर्ष विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी, तो ये हुई थी उन्नीस सौ नहीं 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 देखिए यहाँ पर कुछ मिस्टेक है, देखिए प्रश्न को फिर से प्रश्न पढ़िएगा। यहाँ प्रश्न को फिर से पढ़िए, क्या कह रहा है कि किस वर्ष विश्व व्यापार संगठन का संगठन की स्थापना हुई थी, तो सत्ताईस नंबर का जो आपका राइट आंसर क्या होगा, उन्नीस सौ पंचानवे हुई थी। कब हुई थी, उन्नीस सौ पंचानवे, जिसे डब्ल्यू टी ओ के नाम से भी जानते हैं। क्या जानते हैं, डब्ल्यू टी ओ के नाम से जानते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब चलिए आपके सामने देखते हैं अट्ठाईस नंबर में कि सुरक्षा परिषद में कुल अस्थायी सदस्य की संख्या कितनी है। सबसे पहले समझिएगा कि अस्थायी सदस्य की जो संख्या है वो आपके टोटल कितने हैं मेरे पास, जो दस है, कितने हैं, दस है। और अस्थायी सदस्य की संख्या कितनी है, तो अस्थायी सदस्य की जो है पांच है, तो टोटल मिला के कितने हो जाते हैं, पंद्रह हो जाता है। दस और पांच कितने होते हैं, पंद्रह होते हैं। और ये सही से सीधा पूछेगा कि सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य हैं, तो पंद्रह है। अस्थायी कितने हैं, दस है और अस्थाई कितने हैं? पंद्रह है, ठीक है। अस्थाई कितने हैं? पांच है, ये याद रखिएगा। अब यहाँ देखिए परंपरागत सुरक्षा नीति के कौन कौन से तत्व है, परंपरागत सुरक्षा नीति के कौन कौन से तत्व हैं, तो इसके बारे में बताइएगा। बहुत अच्छा, ये सभी है, शक्ति संतुलन, गठबंधन की राजनीति, यह सब होती है। उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ, सम्मेलन उद्घाटन किया गया था, कहाँ पर? उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था, ये आपको बताना है। तो किसने किया था मेरे बच्चों? ये जो किए थे आपको तीस नंबर का बताना है, बी बहुत अच्छा, डॉक्टर घाली। कौन कहते थे? डॉक्टर घाली। बच्चों के अधिकार के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसका जो नाम है मेरे पास जो क्या है, यूनिसेफ है। क्या नाम है? यूनिसेफ है, जो कि बच्चों के अधिकारों के लिए होता है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, ठीक है। अब चलिए तेरह नंबर में देखिए, बारह सॉरी बत्तीस नंबर में देखिए क्या करें कि इंग्लैंड का वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है, तो इसमें ऑप्शन डी होगा। इंग्लैंड का जो वर्तमान अभी वर्तमान प्रधानमंत्री है वो ऋषि सुनक है। कौन है? ऋषि सुनक है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। तैतीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि किसने कहा भूमंडलीकरण विशिष्टवाद का सार्वभौमिकरण या सार्वभौमवाद का विशिष्टीकरण है। ये किसी न किसी के द्वारा बोला गया शब्द है। क्या है? किसी न किसी व्यक्ति के द्वारा बोला गया शब्द है। तो ये जो शब्द बोले हैं कौन बोले हैं? बहुत बढ़िया, रॉबर्टसन बोले हैं, जो कि ऑप्शन क्या होगा? बी होगा, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए चौंतीस नंबर में क्या कह रहा है कि आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी थी? देखिए क्या करें कि आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में जो होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन थी? तो मेरे बच्चों ये सब आपको पता होगा कौन सी थी, कौन सी थी। बहुत अच्छा, ये जो थी औद्योगिक क्रांति आधुनिक काल में, जैसे अभी जो हम जी रहे हैं अभी कौन सा क्रांति चल एक तरह से कर सकते हैं, तो बड़ा बड़ा कारखाना वारखाना बन रहा है, यही होना रहा है, बिल्कुल जबरदस्त। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कब हुआ था या किस वर्ष हुआ था, ये आपको बताना है। तो ये जो है उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था, ऑप्शन सी होगा। I M F, I M F और विश्व बैंक ने काम करना शुरू किया था, तो वो कब किया था मेरे बच्चों? तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन बी होगा। सैंतीस नंबर देखिए क्या करें कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल क्या है। राज्यसभा के जो सदस्य का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष का होता है? छह वर्ष का होता है। कितने? छह वर्ष का, जो कि ऑप्शन ए होगा। निम्न में से कौन संघ सूची का विषय है? कि निम्न में से कौन सा संघ सूची का विषय है? तो ये जो है आपको बताना है फटाफट, राइट आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा, रक्षा है। क्या है? रक्षा, याद रखिएगा। अब देखिए परंपरागत सुरक्षा नीति के कौन कौन से तत्व है? परंपरागत सुरक्षा नीति के तत्व कौन कौन से हैं? इसमें जो है सभी होते हैं, शक्ति संतुलन हो गया, गठबंधन की राजनीति हो गया, सामूहिक सुरक्षा है, ऑप्शन डी होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। लोकसभा में बिहार के सदस्य की कितनी कितनी संख्या है ये बताना है। लोकसभा में जो होती है उसके सदस्य की संख्या होती है कितनी होती है? तो टोटल कितनी है? चालीस है, याद रखिएगा।
विधानसभा की बैठक में गतिपूर्ति, गतिपूर्ति के लिए गणपूर्ति, सॉरी गतिपूर्ति नहीं, गणपूर्ति के लिए कम से कम कितने सदस्य की उपस्थिति अनिवार्य है? तो ये आपको बताना है या आवश्यक है। तो एक से लेकर दस सदस्य या दस सदस्यों की होना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। अब देखिए बयालीस नंबर में क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्य या संघ क्यों घोषित किया गया है? तब राज्य राज्य का संघ घोषित किया गया है, वो अनुच्छेद पढ़िएगा, प्रथम में ही दिया गया है। किसमें? प्रथम अनुच्छेद में ही दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है मेरे बच्चों? तो ये कौन है, आपको फटाफट बताना है कौन है। चलिए बहुत अच्छा, इसका जो राइट आंसर क्या होगा, इसके तैंतालीस नंबर का बताइएगा राइट आंसर क्या, बहुत अच्छा, ये जो है राष्ट्रपति करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। संविधान के किस अनुच्छेद में केंद्र और राज्य के बीच विधायी संबंध का उल्लेख किया गया है? किसके किसके बीच में? केंद्र और राज्य के। अनुच्छेद और संविधान मेरे बच्चों बहुत बार पूछा गया है, आपको हमेशा याद करना है कि संविधान और अनुच्छेद हंड्रेड परसेंट पूछेगा तो पूछेगा, ये आपको छोड़ेगा नहीं। क्या है ये आपको छोड़ेगा नहीं। चौवालीस नंबर का बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल जबरदस्त आपका जो राइट आंसर क्या होगा, दो सौ पैंतालीस लेके दो सौ पचपन होगा, अनुच्छेद ए राइट आंसर होगा। चलिए अब देखिए पैंतालीस नंबर में क्या कह रहा है कि किस देश का आसियान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है? मतलब कह रहा है कि किस देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, तो वो जो है आपको पता होगा किसका है, किसका है मेरे प्यारे किसका है? बहुत अच्छा, ये किसका है? तो ये जो है आपका भारत का ही है। किसका है? भारत का ही है, ठीक है। राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी, ऑप्शन ए हो गई। किसके अकॉर्डिंग? भाषा के आधार पे। किसके अकॉर्डिंग? भाषा के आधार पे हुई थी, ठीक है। अब देखिए अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की थी? अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की थी? तो ये के थे भीमराव अंबेडकर जी, ऑप्शन बी होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। कश्मीर के भारत पर, भारत में विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किए थे? तो आपको पता होगा कि जब भारत में जब शामिल हो रहे थे तो उस समय राजा हरि सिंह किए हुए थे, हस्ताक्षर कर दिए हुए थे। और इसके ऊपर थोड़ा सा कहानी वगैरह है, लेकिन इसमें कहानी कहेंगे तो बड़ा वीडियो बन जाएगा, इसीलिए हम ये नहीं चाहते हैं, ठीक है। भारत की संविधान सभा का गठन किस योजना के आधार पर हुआ था? तो ये आपको पता होगा किस योजना के आधार पर हुआ था, पता है ना किस योजना के आधार पर हुआ था? फटाफट बताइएगा। फोर्टी नाइन का क्या होगा? बहुत अच्छे, ये कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर हुआ था। संघात्मक ढांचे के लिए अपरिहार्य लक्षण है, संघात्मक, संघात्मक ढांचे के लिए अपरिहार्य लक्षण क्या है? तो पचास नंबर के बाद दिएगा, तो इनमें से सभी होगा, ऑप्शन डी होगा। अब आपको PDF चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले लाइक कर दीजिए, ठीक है, पहले आप लाइक कर दीजिए। अब आपको हम बता देते हैं PDF कैसे मिलेगा। तो PDF के लिए मेरे बच्चों कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली आपको गूगल पे आ जाना है। गूगल हर बच्चे को पता है कि गूगल क्या होता है। गूगल हो गया या गूगल क्रोम पे चले जाइए, दोनों में से कहीं चल जाइएगा और वहां पर जाकर सर्च कीजिएगा Self Study. क्या सर्च कीजिएगा मेरे बच्चों?
Self study Kundan Kumar search कीजिएगा, उसके जस्ट नीचे आइएगा, यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, नीचे आएगा, देख रहे हैं यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना, उस पर क्लिक कीजिएगा और उसके जस्ट नीचे आएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर PDF डाला हुआ है, लेकिन यहाँ पर खोजने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। क्या लग जाएगा, यहाँ पर खोजने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इससे बढ़िया कि यहाँ पर आपको साइड में दिखाई दे रहा होगा सर्च का ऑप्शन, क्या दिखाई रहा है, सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, वहाँ सर्च पे क्लिक कीजिएगा पॉलिटिकल, ठीक है। देखिए हम political science सर्च करते हैं, यहाँ पर आ जाएगा political science. देखिए कितने मस्त आप PDF मिल जाएगा। Political science सर्च किए, उसके जस्ट नीचे आइएगा, यहाँ पर देखिए 6 फरवरी को यही प्रश्न आएगा। देखिए ये आपका डाल दिए हैं, आपका हो गया। यहाँ पर देखिए political science का अंतिम टेस्ट बाय कुंदन, एक बार टेस्ट भी जाके दे दीजिए। यहाँ पर आपका political science का आपको सब ऑब्जेक्टिव डाल दिए हैं। यहाँ पर देखिए ये आपके 100 लॉन्ग क्वेश्चन डाल दिए 15, इसे तो जरूर 100% याद करके जाइएगा तो जाइएगा, 100% याद कर लीजिएगा। उसके बाद आपको 50 गेस क्वेश्चन डाल दिए हैं। उसके बाद आपको 15 जो ये भी है, ये वाला 15 इसमें शॉर्ट और लॉन्ग दोनों है इसमें, और इसमें जो है आपका ज़्यादा खासकर लॉन्ग है ये वाला में, ठीक है। तो ये जाके एक बार जरूर सर्च कीजिएगा मेरे बच्चों, ठीक है, एक बार जाके जरूर सर्च कीजिएगा। और वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर बताइएगा। सर्च क्या करना है आपको, गूगल पे जाके सर्च करना है Self Study Kundan Kumar. उसके बाद ये आएगा इस प्रकार का बैक वाला दिखा देते हैं हम आपको, इस पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको सर्च करना है, सर्च का ऑप्शन दिखाएगा, उस पर सर्च कीजिएगा, जो सब्जेक्ट पढ़ना है वो सर्च कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।